सरकार द्वारा किसानों के लिए कई सारी योजनाएँ चलाई जा रही हैं। इन योजनाओं के ज़रिए किसानों को आर्थिक फ़ायदा पहुँचाया जा रहा है। ऐसे ही सरकार एक योजना चला रही है, जिसका नाम पीएम कुसुम योजना है। केंद्र सरकार पीएम कुसुम योजना के तहत किसानों को सोलर पंप लगवाने की सुविधा दे रही है, ताकि किसान सौर ऊर्जा का उपयोग कर कम खर्चे में बेहतर फ़सल उगा सकें। इस योजना के तहत किसानों को अपनी ज़मीन पर सोलर पैनल लगाने में सरकार की ओर से मदद मिलती है। इस योजना के ज़रिए किसानों को सोलर पंप लगवाने पर नब्बे फ़ीसदी तक सब्सिडी दी जाती है। इस योजना से करोड़ों किसानों को फ़ायदा पहुँचा है। आइए जानते हैं पीएम कुसुम योजना के बारे में डिटेल में। इस सरकारी योजना से किसानों को अपनी आय बढ़ाने में काफ़ी मदद मिलती है। दरअसल, किसान खेतों में पानी देने के लिए बिजली की ट्यूबवेल का उपयोग करते हैं। बता दें कि बंजर भूमि को भी उपयोग में लाया जा सकेगा। योजना के तहत किसान कम खर्चे में बेहतर सुविधाएँ प्राप्त कर सकते हैं। इस योजना की शुरुआत साल 2019 में ऊर्जा मंत्रालय द्वारा की गई थी। इस योजना के तहत केंद्र सरकार की ओर से 30 प्रतिशत, राज्य सरकार की तरफ़ से 30 प्रतिशत और अन्य वित्तीय संस्थानों की तरफ़ से 30 प्रतिशत की सब्सिडी दी जाती है। सिर्फ़ 10 प्रतिशत ही इसमें किसानों को देना होता है। इस योजना का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि किसानों का बिजली और डीजल का खर्च नहीं होता है और बिजली के ऊपर निर्भरता भी कम होती है। इससे खेती की लागत काफ़ी हद तक कम होती है। कैसे करना होगा आवेदन? आप सरकार की आधिकारिक वेबसाइट यूआरएल इन पर जाकर इसका ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। ऑनलाइन पंजीकरण फॉर्म भरने के बाद आपको आधार कार्ड, खसरा सहित भूमि दस्तावेज़, एक घोषणा पत्र, बैंक खाता डिटेल आदि जैसी आवश्यक जानकारी देनी होगी। कुसुम योजना को आरंभ करने का मुख्य उद्देश्य किसानों को सिंचाई के लिए सौर ऊर्जा से चलने वाले सोलर पंप प्रदान करना है। इस योजना के तहत केंद्र सरकार तीन करोड़ पेट्रोल और डीजल सिंचाई पंपों को सौर ऊर्जा पंपों में बदलेगी। देश के जो किसान सिंचाई पंपों को डीजल या पेट्रोल की मदद से चलाते हैं, अब उन पंपों को इस कुसुम योजना के अंतर्गत सौर ऊर्जा से चलाया जाएगा। इस योजना के पहले चरण में देश के एक दशमलव सात पाँच लाख पंप जो डीजल और पेट्रोल से चलते हैं, उन्हें सोलर पैनल की सहायता से चलाया जाएगा। कुसुम योजना की एक खास बात यह है कि इस योजना के अंतर्गत प्लांट की कुल लागत का तीस प्रतिशत राशि केंद्र सरकार देगी। तीस प्रतिशत राशि राज्य सरकार देगी। इसके अलावा तीस प्रतिशत राशि कृषि उपभोक्ताओं को लोन के रूप में नाबार्ड या अन्य बेटिंग संस्थान द्वारा फाइनेंस करवाए जाएँगे। इसका मतलब यह है कि किसानों को केवल 10 प्रतिशत राशि ही देनी होगी। इसके अलावा अतिरिक्त बिजली उत्पादन होने पर बची हुई बिजली को किसान द्वारा बेचा भी जा सकता है। आवेदक के पास आवेदन के समय आधार कार्ड एवं बैंक खाता होना अनिवार्य है। सरकार द्वारा आवेदक के खाते में सब्सिडी की राशि भेजी जाएगी। इसके अलावा किसान, डिस्कॉम एवं बैंक के साथ थर्ड पार्टी एग्रीमेंट साइन किया जाएगा। किसान द्वारा बेची गई बिजली की कमाई को दो हिस्सों में बांटा जाएगा। पहला हिस्सा उपभोक्ता का एवं दूसरा हिस्सा लोन की किस्त का होगा। इस योजना के माध्यम से किसानों तक बिजली पहुंचेगी तथा बंजर ज़मीन से पैसे कमाए जा सकेंगे। कुसुम योजना की पात्रता।
आवेदक भारत का स्थायी निवासी होना चाहिए। कुसुम योजना के अंतर्गत शून्य दशमलव पाँच मेगावाट से दो मेगावाट क्षमता तक के सौर ऊर्जा संयंत्र के लिए आवेदक द्वारा आवेदन किया जा सकता है। आवेदक द्वारा अपनी भूमि के अनुपात में दो मेगावाट क्षमता या फिर वितरण निगम द्वारा अधिसूचित क्षमता दोनों में से जो भी कम हो के लिए आवेदन कर सकता है। प्रति मेगावाट के लिए लगभग दो हेक्टेयर भूमि की आवश्यकता होगी। महत्वपूर्ण दस्तावेज Aadhaar card, ration card, registration की कॉपी, ऑथराइजेशन लेटर, जमीन की जमाबंदी की कॉपी, चार्टर्ड अकाउंटेंट द्वारा जारी नेटवर्थ सर्टिफिकेट, विकासकर्ता के माध्यम से प्रोजेक्ट विकसित करने की स्थिति में मोबाइल नंबर, बैंक खाता विवरण, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ।